તો આપણે જોયું કે બીએસએફ પણ જે તૈયાર છે, સીઆરપીએફના ડીજીએ પણ કહ્યું કે હવે આતંકવાદનો સફાયો એ જ તેમની છેલ્લી ઈચ્છા છે અને કોઈ પણ ભોગે તેવો આતંકવાદનો સફાયો કરવા માટે તૈયાર છે અને એ છૂટ આપી દેવામાં આવી છે પહેલેથી જ. જે દિવસે ચાલીસ જવાનોએ શહીદી વહોરી, આ પહેલાં પણ જે ઓપરેશન ઓલ આઉટ તો ચાલતું હતું અને જમ્મુ કાશ્મીરના જે ખીણ પ્રદેશની અંદર જે રીતે વકરતો ગયો આતંકવાદ, તેને સાફ કરવા માટે જે ભારતીય સેનાએ જે પ્રણ લીધું હતું, પરંતુ પાકિસ્તાન છતાં પણ સુધર્યું નથી અને હવે તેની સમજણ શક્તિ પર એ સવાલ થઈ રહ્યા છે કે પાકિસ્તાન શા માટે ભારતને આટલા વર્ષો સુધી દુશ્મન સમજતું રહ્યું? જો તને વાર્તાલાપ કરવો હતો તો હવે તને કેમ બુદ્ધિ સૂજી રહી છે? કેમ તે કાકલુદી કરતું રહ્યું છે કે તે વાર્તાલાપ કરવા માટે તૈયાર છે? હવે ખૂબ જ વાત વણસી ચૂકી છે, બંને વચ્ચે તણાવભરી સ્થિતિ છે. તેવી સ્થિતિની અંદર હવે ભારત પીછેહટ કરવા માગતું નથી. આપણી સાથે વધુ એક ગેસ્ટ જોડાયા છે, પૂર્વ પ્રવક્તા રક્ષા મંત્રાલયના અને રિટાયર્ડ વિંગ કમાન્ડર અભિષેક મતિમાન જોડાયા છે અને સાથે છે રક્ષા નિષ્ણાંત હિરેન કોટક છે. सबसे पहले ये जानने की कोशिश करेंगे मतिमान साहब की ये आतंकवाद का सफाया करने की जो सोच रखी है भारत ने, लगता है कि अभी बात और आगे बढ़ चुकी है, पीछे अब हिंदुस्तान नहीं करेगा, भले ही कितनी भी काकलूदी पाकिस्तान करता रहे।
देखिए, पहली बात तो जो आपने कहा कि भारत ने ये सोच रखी है कि आतंकवाद का सफाया करेंगे, I am still waiting ये वक्तव्य आने के लिए फ्रॉम ऑफिशियल सोर्सेज। हमें अभी तक किसी ऑफिशियल सोर्स से ये नहीं कहा गया है कि आतंकवाद का सफाया करेंगे।
ऑपरेशन ऑल आउट तो ये भी एक मकसद था।
आतंकवाद का सफाया किया जाएगा ये ऑफिशियल सोर्सेज से नहीं है। मैं बताता हूँ इसके आगे क्या है।
जी।
अभी तक आपके प्रधानमंत्री ने भी जितने भी फोरम्स में एक दो तीन चार पाँच बार जितनी बार बात करी है, उन्होंने हिसाब चुकाने की बात करी है, आतंकवाद का सफाया करने की बात नहीं करी है।
जी
This is very unfortunate I must say. लेकिन आप सही कह रहे हैं, जो इस वक्त जिस तरह का जनाक्रोश है और जनता जो चाह रही है, जो बिल्कुल विजिबल है हर जगह कोने कोने में देश के, हमें आतंकवाद का खात्मा करने की ही ज़रूरत है।
जी जी क्योंकि
लेकिन लेकिन एट the same time मैं इसमें ऐड करना चाहूँगा, कल जो हमने एयर स्ट्राइक, जो इंडियन एयरफोर्स ने एक बहुत ही बेहतरीन अपने प्रोफेशनलिज्म का जो एक नमूना पेश किया, जो एयर स्ट्राइक्स हमने करी थी इन मेनलैंड पाकिस्तान, उसके बाद मेरे नज़रिए से हमारा, और मैं ये आशा करता हूं कि जो मैं कहने जा रहा हूं वो प्लान्स ऑलरेडी इंटैक्ट होंगे, हमारा कुछ फॉलो अप प्लान होना चाहिए था।
जी
हमने कल क्या देखा कि सुबह स्ट्राइक्स हुई, बिल्कुल एब्सोल्युटली बहुत अच्छा एक्शन हुआ, पहली बार हम ऑफेंसिव पे गए, उसके हमें जो रिटर्न्स थे वो भी मिले, और उसके बाद चारों तरफ कुछ ऐसा एहसास दिलाने का सिलसिला जारू जारी हुआ जनता को कि बदला ले लिया गया है, पुलवामा अटैक का बदला ले लिया गया है। हमें इस वक्त बदले के बारे में नहीं सोचना है। We are tending to get very we are tending to let our vision get very narrowed down to बदला।
बदले की बात नहीं है यहां पर, बात यह है कि जो सिलसिला चला आ रहा था साल दर साल तीन चार दशकों से, उसका अंत कैसे ढूंढा जाए। हम
ऐसा लेकिन कौन कौन सोच रहा है कि बदला ले दिया गया है?
मैं ये आशा, ऐसी ऐसी बातें कई मीडिया चैनल्स पे ये भी हुआ कि भाई बदला ले लिया गया है और जनता जनता में बेहद हर्षोल्लास है। मैं क्या किस बात पर, किस पॉइंट पर लाना चाहता हूं अपने वक्तव्य को कि मान लीजिए उस पुलवामा इंसिडेंट का बदला उनके कई गुना आदमी मार के करना था तो वो बदला हो गया, लेकिन what next? Are we waiting for the next terrorist strike? नहीं, इस बदले के को करके जनाक्रोश को शांत कर देना और अब हाथ पर हाथ रख के बैठ जाना और फिर ये वक्तव्य देना कि we are waiting the waiting for Pakistan to respond, ये गलत होगा। और मैं ये समझता हूं कि हमारी जो लीडरशिप है वो भी ये बखूबी जानती है और एंड I hope कि उनके जो प्लान्स हैं, लॉन्ग टर्म प्लान्स हैं, they have already worked out the follow up action on that और हम उस पर काम करेंगे। जो पाकिस्तान रिटेलिएट कर रहा है, आज सुबह जो रिपोर्ट्स आई हैं वो स्वाभाविक था, किसी भी देश पर इतना प्रेशर पड़ेगा तो वो कुछ ना कुछ तो रिटेलिएट करेगा। हमें अगेन उसमें हमें बड़ी ज़बरदस्त सफलता मिली है जब पाकिस्तान का एक एफ सिक्सटीन आज मार गिराया गया है, तो ये दर्शाता है हमारी सेनाएं कितनी चाक चौबंद हैं।
जी बिल्कुल।
हमें ज़रूरत ये है, लेकिन जब हम बात करते हैं कि सेनाओं को छूट दे दी गई है, उस वाक्य का एक्चुअली कोई मीनिंग नहीं होता।
लेकिन आपके हिसाब से इतने साल से आपने जो आप सेना में रहे हैं, अब क्या हो सकता है?
सेना को
लोग लोग सोच रहे कि अब क्या हो सकता है, क्योंकि हर जगह से जो मीटिंग हो रही है, इमरजेंसी बैटिंग जो मीटिंग हो रही है, चाहे वो हिंदुस्तान की बात करें या फिर पाकिस्तान की बात करें, अगला कदम भारत का क्या हो सकता है?
देखिए, पाकिस्तान के लिए इमरजेंसी हो सकती है, लेकिन हिंदुस्तान के लिए इमरजेंसी कतई नहीं है।
जी
मीटिंग्स हो रही हैं, वो cabinet committee of on security की मीटिंग्स होती हैं या पार्लियामेंट्री कमेटी की जहाँ पे बात होती है वहाँ पे वो करती हैं। जो तंत्र है वो हरकत में आता है और अपनी मीटिंग्स बुलाता है। पहली बात तो हमें कोई पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। इमरजेंसी पाकिस्तान की है, इमरजेंसी हमारी नहीं है। हम उनसे बहुत ज़्यादा काबिल हैं और उनसे बहुत ज़्यादा सक्षम हैं।
बिल्कुल। जी
उनके खिलाफ जो भी कार्रवाई करना चाहें वो ऑप्शंस हमारे पास सारे ओपन हैं। जहाँ तक आपने बात करी कि आगे क्या होना चाहिए, तो मैं इस वक्त इसके स्ट्रेटेजिक और पर्टिकुलरली टैक्टिकल पार्ट में नहीं जाना चाहूँगा।
जी,
मैं ब्रॉड फॉर्म में आपको बता दूं कि ऑप्शंस जो हमारी काबिलियत है और जिस जगह हम स्टैंड करते हैं विज़-अ-वी अपना फ्रेंडली नेबरहुड, ऑप्शंस हमारे सामने सारे उपस्थित हैं और सारे जो ऑप्शन हम चाहें वो एक्सरसाइज कर सकते हैं।
लेकिन लगता है कि आपको कि बौखलाहट पे पाकिस्तान कुछ ऐसी कोई गलती कर दे जो उसको नहीं करनी चाहिए?
हमारा देखिए, पाकिस्तान को पता है उसकी क्षमता क्या है, वो उनकी क्षमताओं से बाहर जाके तो कुछ कर नहीं सकता।
जी
हम ये जो बौखलाहट कहते हैं कि उनमें बौखलाहट है, उनके प्रधानमंत्री आए तो घबराए हुए दिख रहे थे, उन्होंने जब पुलवामा में अटैक किया तो वो कायराना हमला था। हम ज़्यादा इन सब भाव भंगिमाओं को इन चीज़ों से जोड़ें ना तो बेहतर होगा, क्योंकि हम जनरली फिर ना वो बॉलीवुड मेलोड्रामा के पैटर्न पे चलने लग जाते हैं। <laughs> फैक्ट ये है कि उन्होंने हमारे मेन लैंड पे हमला किया, हम उसको कायराना कहें या जो कहें, हमारे चालीस से ज़्यादा जवान शहीद हो गए, उनको जान से हाथ धोना पड़ा। आप उनको कायर कहते रहे, लेकिन किया तो उन्होंने। हमने बदले में कार्रवाई करी और हम इन कार्रवाइयों को आगे बढ़ाते रहेंगे। और मैं आशा करता हूं कि जो भी लॉन्ग टर्म प्लान्स है, इस वक्त हमें, मैं यही आशा करूंगा कि लीडरशिप का प्लान सिर्फ सिर्फ चुनाव को देखते हुए शॉर्ट टर्म गेन्स के लिए ना हो, because देश हित में जिस तरह का मौका और जिस तरह का विश्वव्यापी जो हमें सपोर्ट मिला है, वो दशकों में एक बार ऐसा माहौल बनता है। आपने देखा कल एयर स्ट्राइक्स के बाद भी कोई भी ऐसा देश नहीं है विश्व में जिसने उसकी निंदा की हो।
बिल्कुल, तो बिल्कुल किस किसी भी देश ने ये निंदा नहीं की है और राजनीति भी नहीं होनी चाहिए इस मामले में, क्योंकि मामला देश का है, देश की सुरक्षा के साथ जुड़ा हुआ है।
What does it indicate? We have a go ahead.
तो ये भी जो बात हम आपको बता दें कि जो मिराज दो हज़ार ની કમ્પેરિઝનમાં F sixteen વિમાન જ્યારે અંદર પ્રવેશવાનો પ્રયત્ન કર્યો પાકિસ્તાન ભારતની સરહદની અંદર, ત્યારે એફ સિક્સટીનની ક્ષમતા કેટલી છે, શું તેની સામે ટકી શકે? આ વિશે જાણ.